नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार विधानसभा के चार सीटों पर उपचुनाव आखिरकार शांतिपूर्वक संपन्न हो गए। मतदाताओं ने अपना मन या यूं कहें अपने उम्मीदवारों को लेकर जो फैसला सुनाना था वो ईवीएम में कैद कर दिया है। अब 23 नवंबर को नतीजे आएंगे, लेकिन मतदान के बाद ये चर्चा है कि आखिर प्रशांत किशोर ने rjd और जेडीयू की नैया कहां-कहां डुबाई। इसी मसले पर हम बात करते हैं सीनियर जर्नलिस्ट संतोष कुमार जी से और समझते हैं कि उपचुनाव को लेकर जो कयास लगाए जा रहे थे उसमें कितना दम है और क्या कुछ होने वाला है, या यूं कहें कि चुनाव नतीजे किस तरह के आने वाले हैं। सर
देखिए, उपचुनाव का जो अंदेशा था कि इंडिया गठबंधन का पूरी तरह से सफाया हो जाएगा, belaganj भी हार जाएंगे, imamganj भी हार जाएंगे, ramgarh भी हार जाएंगे, तरारी भी हार जाएंगे, तो जो वोटिंग का पैटर्न आया, जो रुझान पता चला, जो मतदाताओं का जो बातचीत हुई, उससे जो पता चला कि सभी सीटों पर अलग-अलग रुझान है। आप चले आइए तरारी में, तो तरारी में जो था कि प्रशांत किशोर कुछ वोट काटेंगे तो अपर कास्ट, चूँकि वहाँ भाजपा का कैंडिडेट था, तो अपर कास्ट का कोई वोट का बंटवारा नहीं हुआ। प्रशांत किशोर के कैंडिडेट हज़ार दो हज़ार में सिमट कर रह जाएंगे और वहाँ मुकाबला, सीधा मुकाबला भारतीय जनता पार्टी और माले के राजू यादव में है, सीधा मुकाबला है और कांटे की लड़ाई है, दो चार हज़ार से हार जीत होगी, जिसमें अपर हैंड अभी वहाँ भारतीय जनता पार्टी का लग रहा है सुनील पांडे के बेटे का, क्योंकि पूरा गोलबंदी हुई अपर कास्ट वोटों की, भूमिहार ब्राह्मण गोलबंदी हुई, राजपूत वोट की गोलबंदी हो गई, तो वहाँ पलड़ा भारी दिख रहा है। आप चले आइए ramgarh में, तो ramgarh में त्रिकोणात्मक मुकाबला हुआ, तीनों कैंडिडेट बराबरी पे हैं, कोई भी जीत हार सकता है, लेकिन वहाँ पलड़ा अपर हैंड अभी तक जो बातचीत से पता चल रहा है कि अपर हैंड बसपा का है, बहुजन समाज पार्टी का अपर हैंड है, लेकिन हार जीत होगी तो हज़ार दो हज़ार के अंदर ही हार जीत होगी।
हम्म, हम्म। जी, मतलब rjd दूसरे नंबर पे जा सकती है,
तीसरे नंबर पे भी जा सकती है या एक नंबर पे भी आ सकती है। तीनों कैंडिडेट मतलब हज़ार पाँच सौ के अंतर से,
मतलब अभी आ, किसी तरह के दावे करना बिल्कुल ही गलत होगा।
हाँ, ramgarh में दावा करना अभी मुश्किल है, क्योंकि पिछले बार का चुनाव भी था, वहाँ डेढ़ सौ दो सौ वोट से हार जीत हुई थी, और तीनों कैंडिडेट को बराबर वोट आए थे।
जी
इस बार भी कमोबेश स्थिति वही है, वैसी ही है।
तो इस बार भी वही स्थिति है और अब देखना है कि रिजल्ट क्या होता है, लेकिन त्रिकोणात्मक मुकाबला वहाँ है। अब आ जाइए आप imamganj. imamganj की जो लड़ाई है, imamganj में चिराग पासवान ने खेला कर दिया है। imamganj में चिराग पासवान ने एक इंटरव्यू में मैसेज दे दिया कि प्रशांत किशोर का कैंडिडेट अच्छा है, वो अच्छी लड़ाई दे रहे हैं। तो उन्होंने एक पासवान समाज के उनके जो समर्थक हैं उनको मैसेज दे दिया कि भाई प्रशांत किशोर को वोट करो, और पासवान समाज ने वहाँ प्रशांत किशोर को वोट दिया। तभी वहाँ प्रशांत किशोर के कैंडिडेट <clears throat> को कुछ वोट भी आ जाएगा दस हज़ार, नहीं तो वहाँ वोट कटवा के अलावा कुछ नहीं थे। वो फर्जी डॉक्टर जो बोला जाता है, अच्छे शिशु रोग विशेषज्ञ जिनको बनाकर उन्होंने उतारा था, तो दस से दस बारह हज़ार वोट वो ले आएंगे। लेकिन
एक तरह से चिराग पासवान ने आ, मतलब इशारों इशारों में वहाँ प्रशांत किशोर का पक्ष लिया।
निश्चित तौर पर उन्होंने जीतन राम मांझी से बदला चुकाया, जीतन राम मांझी के कैंडिडेट को हराने के लिए।
जी
आरक्षण को लेकर दोनों में मतभेद था और वहाँ सीधी लड़ाई अब rjd और हम के बीच है, और वहाँ rjd का पलड़ा भारी दिख रहा है।
जी
हो सकता है rjd वहाँ चुनाव जीत सकती है, अपर हैंड है। ऐसे चुनाव में कुछ नहीं कहा जा सकता, दोनों में कोई भी हार जीत सकते हैं। अब आप चले आइए belaganj. तो belaganj का चुनाव सबसे ज़्यादा रोचक रहा है शुरू से ही।
जी जी।
belaganj का चुनाव इतना रोचक शुरू से ही रहा कि भाई सबके टारगेट में belaganj था कि rjd का गढ़ तोड़ देना है। प्रशांत किशोर का एक सूत्री लक्ष्य था कि belaganj में rjd को हराना है। nitish kumar का एक सूत्री लक्ष्य है rjd को हराना है। भाजपा का एक सूत्री, सभी पार्टियों का लक्ष्य था कि सुरेंद्र यादव को हराना है, और वहाँ यहाँ तक कि ओवैसी को भी खड़ा किया गया। लेकिन सुरेंद्र यादव का मैनेजमेंट वहाँ अच्छा रहा और जो वोटों का बंटवारा था वहाँ वो धीरे धीरे काफ़ी हद तक उन्होंने रोक लिया। यहाँ तक कि यादव वोट का डिवीजन का था, यादव वोट में कोई डिवीजन नहीं उन्होंने उन्हें दिया। उन्होंने इतना मैनेजमेंट अच्छा किया, लालू प्रसाद भी गए और टोटल वोट वहाँ मैनेज हो गया। और वहाँ पर टोटल देखा जाए तो सुरेंद्र यादव के पक्ष में यादव वोटों का हो गया। मुस्लिम वोटों की बात हो तो मुसलमान वोट के लिए पहले से ही सब लोग लगे हुए थे। प्रशांत किशोर था का, का था कि मुस्लिम वोट को काट लेना है, rjd को हरा देना है, लेकिन मुसलमान भी लास्ट लास्ट तक 50% मुसलमानों का डिवीजन हो गया और वो rjd के पक्ष में चले गए।
फॉरवर्ड क्लास पर सबकी निगाहें यहाँ एक तरह से जो भी राजनीति के थोड़े से जानकार हैं या कहें जागरूक हैं, फॉरवर्ड वर्क पे उनकी नज़र थी। तो फॉरवर्ड क्लास ने का झुकाव जो है वो किस ओर था?
देखिए, अपर कास्ट का वोट में भी इस बार डिवीजन हुआ। वहाँ वहाँ सुरेंद्र यादव का एक पर्सनल रिलेशन होता है, तो अपर कास्ट का वोट सुरेंद्र यादव को भी मिला और प्रशांत किशोर को भी मिला, जदयू को भी मिला। वहाँ कहिए कि खिचड़ी की तरह अपर कास्ट के वोट बट गए, तीनों को मिला कुछ कुछ, जनता दल यू को भी थोड़ा बहुत मिला, ज़्यादा नहीं मिला, प्रशांत किशोर को मिला और सुरेंद्र यादव, ज़्यादा प्रशांत किशोर को अपर कास्ट का वोट मिला, क्योंकि नीतीश जी को वहाँ अपर कास्ट लाइक नहीं कर रहे थे, तो वो वोट जो है वो प्रशांत किशोर पांडे के कैंडिडेट जो मुस्लिम कैंडिडेट है उनको मिला।
जी।
तो यही कारण है कि चार चुनाव, चार सीटों पर जो उपचुनाव हो रहे हैं उसमें एक belaganj सीट ही है जहां प्रशांत किशोर के कैंडिडेट को 20 से तीस हजार वोट आएंगे।
जी जी।
बाकी जगहों पर कहीं कोई लड़ाई में ही नहीं है वोट कटवा के अलावा। वहाँ चूंकि मुस्लिम कैंडिडेट अमजद जो है उनका पर्सनल अपना वोट है, तो वो पंद्रह हज़ार बीस हज़ार उनका पर्सनल वोट है, जो शेख सैयद का वोट होता है वो वोट उनको मिला।
जी। तो इसका सीधा सीधा फायदा तो मनोरमा देवी जो जेडीयू की कैंडिडेट है उन्हें मिल जाएगा।
निश्चित तौर पर मनोरमा देवी को मिल सकता था, लेकिन अपर कास्ट वोट का भी डिवीजन हो गया। अपर कास्ट वोट अगर जदयू को मिलता तो मनोरमा देवी निश्चित अपर हैंड रहती, लेकिन अपर कास्ट वोट भी प्रशांत किशोर ने काट लिया और कुछ सुरेंद्र यादव को भी मिले और कुछ उनको भी मिला। तो जो मुस्लिम वोटों का डिवीजन हुआ, उतना वोट जो अपर कास्ट का जेडीयू को मिलना था वो प्रशांत किशोर ने ले लिया और rjd ने ले लिया। तो फिर जहां थी मनोरमा देवी वहीं रह गई।
ये, ये भी कहा जा रहा था संतोष जी कि दोनों जो है यादव समुदाय से आते हैं, लिहाजा यादव वोटों में भी बंटवारा होगा और दोनों बाहुबली और धन बल से संपन्न माने जाते हैं, दोनों ही कैंडिडेट, सुरेंद्र यादव के बेटे और उधर मनोरमा देवी। तो दो बाहुबली और दो धनवान व्यक्ति चुनाव मैदान में है, तो नतीजे क्या लग रहा है, क्या कुछ होने वाला है?
देखिए, वहाँ तो लास्ट लास्ट तक खेला हुआ है, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, जनता दल हो, सब ने पूरा पूरा प्रशासन लगा हुआ था सरकार की तरफ से कि किसी प्रकार से मनोरमा देवी को जिताया जाए। पूरा तंत्र, पूरा मंत्रिमंडल, पूरा विधायक, सांसद, सब लोग वहाँ कैंप किए हुए थे जनता दल को जिताने के लिए। दूसरी तरफ rjd की तरफ से पूरी फौज, rjd लालू प्रसाद भी चुनाव मैदान में उतर गए। तो लालू प्रसाद के जाने के का, का फायदा हुआ कि यादव वोटों का जो डिवीजन था वो रुक गया। प्लस लालू प्रसाद ने जो मैसेज दिया वो मुसलमान वोट का भी डिवीजन उन्होंने बहुत कम कर दिया। उसके अलावे हीना साहब, शहाबुद्दीन के पुत्र का वहाँ जाना, तो उसामा के जाने के कारण मुसलमान वोट जो सत्तर से अस्सी परसेंट जो प्रशांत किशोर की तरफ जा रहा था वो फिफ्टी परसेंट से कम गया।
टूट रहे थे।
वो पचास परसेंट वोट ही टूट पाया, नहीं तो ज़्यादातर मुसलमान फिर rjd की तरफ ही, जो अब मैंने पहले भी बोला था कि मुस्लिम वोट हमेशा शुरू में लगता है कि टूटते हैं, लेकिन लास्ट आते आते पूरे वोटों की गोलबंदी हो जाती है।
जी जी।
तो belaganj में भी फिर वैसा ही हुआ और वहाँ मुझे लगता है कि अपर हैंड rjd का लग रहा है और rjd और मनोरमा देवी जदयू में लड़ाई है।
लेकिन लेकिन संतोष जी, मीडिया में इस बात की चर्चा है कि मनोरमा देवी के पक्ष में ज़्यादा वोट गए हैं और मनोरमा देवी belaganj से चुनाव जीत रही है। प्रशांत किशोर जो चाहते थे नतीजे, वैसे ही नतीजे आने वाले हैं।
देखिए, निश्चित तौर पर पूरा तंत्र लगा हुआ था, पूरी सरकार लगी हुई थी, सरकार की पूरी फौज लगी हुई थी और पिछले बहत्तर घंटे में जो पैसा का बंटवारा हुआ, पद का, मतलब लालच, लोभन, प्रशासनिक दबाव, एन केन सारा तंत्र लगाया गया था, तो उसका फायदा तो निश्चित तौर पर मनोरमा देवी को मिला है। लेकिन अब चुनाव जीत पाती है कि नहीं, ये कहना मुश्किल है। लड़ाई कांटे की है, उसमें हो सकता है कि मनोरमा देवी भी जीत जाए और हो सकता है कि सुरेंद्र यादव भी जीत जाए। लड़ाई कांटे की है। अब प्रशांत किशोर मुस्लिम का कितना वोट काट पाए और अपर कास्ट का कितना वोट काट पाए, उस पर डिपेंड करता है। अगर अपर कास्ट का ज़्यादा वोट वो काट लिए होंगे प्रशांत किशोर, तो सुरेंद्र यादव जी जाएंगे। अगर अपर कास्ट का कम वोट वो ले पाए होंगे तब मनोरमा देवी निकल सकती है। सारा समीकरण अपर कास्ट के वोट का और मुस्लिम वोटों का है। तो मुस्लिम वोटों का डिवीजन तो हो चुका, अपर कास्ट का भी डिवीजन हुआ, तो सारा खेल अपर कास्ट के वोट पर डिपेंड है। और अपर कास्ट ने क्या डिसीजन लिया, तीन भाग में बटे हैं, ज़्यादा किसको मिला है।
जी जी जी।
तो ये
संतोष जी, सबसे बड़ी बात है कि जो चार सीटों पे चुनाव हो रहे हैं उनमें से तीन जो है महागठबंधन के खाते में था। ऐसे में rjd के कंधों पे एक बड़ी जिम्मेदारी थी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर जीत हासिल करे। अब जब वोटिंग हो गई है और बस अब अनुमान लगाए जा रहे हैं, क्या लगता है कि अगर belaganj, ramgarh और फिर तरारी जैसे तीन, ये तीन सीट में से एक भी सीट जो है rjd या यूँ कहें कि महागठबंधन लूज करता है तो उसके लिए, उसके भविष्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है?
देखिए, उपचुनाव जो होता है वो सरकार के चुनाव होता है, सरकारी तंत्र का चुनाव होता है। उपचुनाव सरकार जीतती है। उपचुनाव में rjd अगर एक भी सीट जीतता है तो वो उपलब्धि मानी जाएगी, क्योंकि उपचुनाव में ज़्यादातर देखा जाता है कि सरकारी तंत्र पूरा लग जाता है और सरकार सत्ताधारी दल ही चुनाव जीतते हैं ज़्यादातर उपचुनाव। लेकिन यहाँ तीनों हर सीट पर कांटे की लड़ाई है, चारों सीट पर कांटे की लड़ाई है और हार जीत का अंतर किसी भी सीट पर बहुत ज़्यादा का अंतर नहीं होगा।
जी जी।
सभी सीटों पर हार जीत का अंतर मुझे लगता है कि पाँच हज़ार के अंदर ही होगा। belaganj और imamganj में तो पाँच हज़ार के अंदर ही हार जीत का अंतर होगा। और आप ramgarh में तो हज़ार दो हज़ार के अंदर का हार जीत होगा।
जी जी।
और तरारी में भी वही स्थिति है, पाँच हज़ार के बीच का होगा।
बिल्कुल। संतोष जी, imamganj में अगर जीतन राम मांझी की बहू दीपा मांझी चुनाव हारती हैं तो क्या ये सीएम नीतीश की हार मानी जाएगी?
देखिए, अभी कुछ कहना मुश्किल है कि जीतन राम मांझी की बहू चुनाव हार जाएगी, लड़ाई कांटे की है। हाँ, अगर हारती है तो ये सत्ता की हार होगी, क्योंकि जीतन राम मांझी भी केंद्र में मंत्री है, उनके बेटे भी मंत्री हैं, मुख्यमंत्री nitish kumar खुद वहाँ गए हैं कैंप प्रचार करने, और पूरा सरकारी तंत्र लगा हुआ था, धन बल से लेकर मानव बल पूरा पूरी सरकार लग गई थी। फिर भी अगर चुनाव हारते हैं जीतन राम मांझी की बहू तो nitish kumar की प्रतिष्ठा निश्चित तौर पर दांव पर लगेगी।
जी जी जी। कुल मिलाकर ये जो विधानसभा के चुनाव उपचुनाव हो हुए, क्या लगता है कि भविष्य में इसके जो आमतौर पे भाषा का इस्तेमाल हम लोग मीडिया वाले करते हैं कि ये तो सेमीफाइनल है, सचमुच सेमीफाइनल है बस या फिर एक उपचुनाव है?
देखिए, उपचुनाव सेमीफाइनल बोला जाता है, लेकिन उपचुनाव का प्रभाव अलग होता है और आम चुनाव का प्रभाव अलग होता है। उपचुनाव के प्रभाव से आम चुनाव कोई प्रभावित नहीं होता है। आम चुनाव में मुख्यमंत्री के कैंडिडेट की चुनाव होता है और उपचुनाव में होता है केवल सीट का लड़ाई, स्थानीय मामले होते हैं। तो ये सेमीफाइनल बोलते हैं, लेकिन सेमीफाइनल ऐसा कुछ मामला नहीं होता है। हाँ, प्रशांत किशोर के लिए एक प्रतिष्ठा का सवाल था, अगर वोट नहीं आता तो भविष्य उनका अंधकारमय होगा।
बिहार विधानसभा के चार सीटों पर हुए उपचुनाव में प्रशांत किशोर की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। सच पूछिए तो जिस तरह से प्रशांत किशोर बढ़ चढ़ कर ये दावे कर रहे थे कि सभी सीटों पर उनकी पार्टी की जीत होगी, लेकिन जो रिपोर्ट सामने आ रहे हैं उससे यही लग रहा है कि वे बस वहाँ मौजूदगी दर्ज करवा पाएंगे। belaganj के बारे में कहा जा रहा है कि belaganj में प्रशांत किशोर के उम्मीदवार को कुछ वोट मिलेंगे, उसका भी श्रेय प्रशांत किशोर को नहीं बल्कि वहाँ के उम्मीदवार को जाता है। तो ऐसे में ठीक ही कहा संतोष जी ने कि प्रशांत किशोर का भविष्य जो है अंधकारमय दिखता है और इस चुनाव नतीजे के बाद इस पर मुहर भी लग जाएगी। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।